Books that speak में आप सभी का स्वागत है। आज 15 अगस्त के अवसर पर booksthatspeak पेश कर रहा है तीन कहानियों की माला। उसमें से पहली कहानी है प्रसिद्ध कवि भारतियार। भारतियार दक्षिण भारत के एक प्रसिद्ध कवि थे। भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई में उनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान था। वो एक देशभक्त थे और उनके लेखों का समाज के कुछ वर्गों पर गहरा प्रभाव पड़ा। Original story in Tamil by StoryWeaver Community. कहानी लिखी है गायत्री कल्याणरमन, चित्रांकन गायत्री कल्याणरमन और जूही अग्रवाल, हिंदी में अनुवाद arvind gupta, कहानी का वाचन आसावरी दोशी। भारत के दक्षिणी भाग में एक राज्य है तमिलनाडु, जिसने बहुत सारे देशभक्तों को जन्म दिया है। इसी भूमि में प्रसिद्ध देशभक्त भारतियार का जन्म हुआ। लोग प्यार से उन्हें महाकवि भारतियार बुलाते थे। उन्होंने भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई में एक अहम रोल अदा किया। अन्य लोगों की बजाय उन्होंने संघर्ष का अपना अलग रास्ता चुना। पेन यानी कि कलम, यही उनका अस्त्र था और वो किसी भी तलवार से अधिक ताकतवर था। उनका सपना भारत को मुक्त कराना था। उन्होंने आज़ाद भारत के लिए कविताएं लिखी। वो समानता में विश्वास रखते थे और उन्होंने महिलाओं के समान अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी। उन्होंने कल्पना की और नए युग की आदर्श नारियों के बारे में लिखा। उन्होंने भिन्न भिन्न विषयों पर कविताएं लिखी। देशभक्ति, जाति प्रथा, महिलाओं की बराबरी, आध्यात्मिकता आदि पर। उनका नाम भारतीय इतिहास में गहराई से अंकित है और उनके लेखों का आने वाले भविष्य में भी गहरा प्रभाव पड़ेगा। 15 अगस्त के अवसर पर तीन कथाओं की माला में ये पेश था पहला फूल, प्रसिद्ध कवि भारतियार। और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, यूट्यूब पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। मिलते हैं अगली कहानी में। धन्यवाद। Bye bye.